अस्सलाम वालेकुम, मैं अपने चैनल पे आप सबको वेलकम करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। और साथ ही मैं अपने उन सब्सक्राइबर्स को थैंक यू बोलना चाहती हूँ जिनको मेरी वीडियोस बहुत हेल्पफुल लग रही हैं और वो अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स के थ्रू मुझे अप्रिशिएट करते रहते हैं। थैंक यू सो मच आप सबके प्यार का, इसी तरह से मुझे अप्रिशिएट करते रहिएगा। आज के इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ Shahrazad's golden leopard by Muneeza Shamsie. Story को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि इंटरनेट पे इस स्टोरी के नोट्स नहीं हैं तो ये बहुत ही कोई रॉकेट साइंस है, बहुत मुश्किल स्टोरी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट पर्सनली मुझे ये लगता है कि ये इतनी आसान स्टोरी है कि इसको स्कूल लेवल पे या कॉलेज लेवल पे पढ़ाया जाना चाहिए था, बीएस लेवल पे तो बिल्कुल इंक्लूड नहीं करना चाहिए था। खैर, इसके अलावा मैंने इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करके बहुत आसान करके आपको एक्सप्लेन करूँगी इस वीडियो में। इसके अलावा जिन बच्चों को इस स्टोरी पे नोट्स चाहिए, समरी, क्रिटिकल एनालिसिस और क्वेश्चन आंसर्स, तो मैं वो नोट्स भी प्रिपेयर करके अपने ब्लॉग पे पोस्ट कर दूँगी। आप मेरे ब्लॉग को विजिट कर सकते हैं englishwithsyedah dot blogspot dot com. मैं अपने जो ब्लॉग का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन कर दूँगी और कमेंट सेक्शन में भी। आप वहाँ पे जाके अपने नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो अब हम अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। हमारे इस स्टोरी की जो प्रोटैगनिस्ट है, मेन कैरेक्टर है, वो है शहरज़ाद। एक मासूम सी छोटी सी बच्ची है जिसका रिलेशन दिखाया गया है उसकी मदर के साथ और golden leopard के साथ। golden leopard एक स्टफ़ टॉय है जो कि शहरज़ाद को गिफ्ट मिला था उसके अंकल की तरफ से, उन्होंने फ़ॉरेन कंट्री से भेजा था स्पेशली शहरज़ाद के लिए। अब इस स्टोरी में आपको मेन कैरेक्टर हमारे पास शहरज़ाद, उसके बाद हमारे पास कैरेक्टर आता है मदर का, मदर का नाम है मेहरू, और उसके बाद शहरज़ाद का भाई आ जाता है, उसका नाम है शाहरुख, और एक और बच्चा आ जाता है जिसका नाम है मैलकम, वो इंग्लिश फैमिली से बिलोंग करता है और शहरज़ाद इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। अब इस स्टोरी में जो मेन फोकस है muneeza shamsie का, उन्होंने दिखाया है शहरज़ाद का अपनी मदर के साथ रिलेशनशिप जो बॉन्डिंग है वो दिखाई है, और शहरज़ाद का उस स्टफ़ टॉय golden leopard के साथ क्या बॉन्डिंग थी वो दिखाई है। अब जो यूजुअली हम एक माँ और बेटी के रिलेशन को एक्सपेक्ट करते हैं कि बहुत ही इंटेंस इमोशंस होते हैं, माँ बहुत ही केयरिंग और लविंग होती है अपनी बेटी, अपनी औलाद को लेकर, मतलब बेटी हो या बेटा जो भी, तो यहाँ पे बिल्कुल ऑपोजिट दिखाया गया है। ठीक है, जो माँ है उसका उसका जो बिहेवियर है वो शहरज़ाद के साथ बिल्कुल ऑपोजिट है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बहुत ही पार्शियलिटी दिखाई हुई है बेटी में और बेटे में। और आपने एक चीज़ माइंड में रखनी है कि ये जो टाइम पीरियड है ये सब कॉन्टिनेंट की डिवीज़न के बाद का टाइम पीरियड, ठीक है, पोस्ट कॉलोनियल एरा, ठीक है। इसमें अब जो इंग्लिश पीपल थे, जो अंग्रेज़ हैं, वो यहाँ से जा चुके हैं सब कॉन्टिनेंट में, पाकिस्तान और इंडिया में ये डिवाइड हो चुका है। लेकिन इंग्लिश पीपल के जाने के बाद भी उनका जो इन्फ्लुएंस है, जो अपना इन्फ्लुएंस है, वो छोड़ चुके हैं यहाँ के लोगों पे, ठीक है। यहाँ के लोगों को अब जो इंग्लिश पीपल हैं, जो English food, English customs and traditions, English language, हर चीज़ को लेकर वो बहुत ज़्यादा एक क्रेज़ दिखाया गया और इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स में जो शिकार है यहाँ के लोग, उसको दिखाया गया, उसको प्रोमिनेंट किया गया। और इसी post colonialism के रिज़ल्ट में जो मदर का बिहेवियर है इतना बुरा दिखाया गया है अपनी बेटी के साथ। यहाँ पे muneeza shamsie एक और मैसेज कन्वे करना चाहती हैं अपनी स्टोरी के थ्रू कि जब पेरेंट्स अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सही से नहीं पूरी करते, अपने बच्चों को कंटिन्यूसली निगलेक्ट करते रहते हैं, उनको अप्रिशिएट नहीं करते, उनको क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं, उनके साथ एक बॉन्डिंग क्रिएट नहीं करते, तो क्या होता है कि आपका आपके बच्चे के साथ एक डिस्टेंस बढ़ जाता है, बढ़ता बढ़ता इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि जो बच्चे की जो पर्सनैलिटी है वो डिस्ट्रॉय होना शुरू हो जाती है। और पेरेंट्स को तब जाके ये बात रियलाइज़ होती है जब उनका बच्चा उस ट्रॉमा से निकल ही नहीं सकता और उसकी पर्सनैलिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और यहाँ पे स्टोरी में भी हम देखेंगे कि शहरज़ाद की जो मदर का बिहेवियर था उसके साथ इतना बुरा था, इतनी उसने पार्शियलिटी दिखाई कि एंड पे जाके शहरज़ाद की जो पर्सनैलिटी थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। और किस तरह से वो डिस्ट्रक्शन एक दिखाई गई है वो हम स्टोरी को देखेंगे सीन बाय सीन, कैसे डिफरेंट सीन्स हैं वो मिलकर उस बच्चे की जो पर्सनैलिटी है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं। अब स्टोरी के स्टार्ट में आप एक सीन देखेंगे कि शहरज़ाद खुद से कपड़े चेंज करने की कोशिश करती है और वो कामयाब भी हो जाती है। वो एक्सपेक्ट करती है कि उसकी मदर उसको इस काम के लिए अप्रिशिएट करेगी, उसकी तारीफ़ करेगी, लेकिन मदर का ये सोचना होता है कि it wasn't a big deal, अगर उसने खुद से कपड़े चेंज कर लिए तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन शहरज़ाद ऐसे छोटे छोटे काम करती रहती है कि वो किसी तरह से अपनी मदर को इम्प्रेस कर सके, उसको खुश कर सके। लेकिन मदर के लिए ये जो छोटे छोटे एक्ट्स ऑफ इंडिपेंडेंस थे शहरज़ाद के, वो बिल्कुल भी कोई वैल्यू नहीं रखते थे और वो हमेशा अपनी बेटी से नाखुश ही रहती थी और अपने बेटे को, शाहरुख को उस पर प्रेफर करती थी और कहती थी कि जो शाहरुख है वो उसकी आँखों की रोशनी है, he is the light of her eyes and was the best gift given to her. आप इस तरह के जो लाइंस हैं उनको पेपर में यूज़ कर सकते हैं अपने आंसर को जस्टिफाई करने के लिए कि जो मदर का बिहेवियर था बेटी के साथ कैसा था और बेटे के साथ कैसा था। इसी तरह से स्टोरी में आप एक सीन देखेंगे जहाँ पे शहरज़ाद की फ़ाइट होती है अपने भाई शाहरुख के साथ। तो बग़ैर रियलिटी को जाने जो शहरज़ाद की मदर है मेहरू, वो उसको रिब्यूक करती है और कहती है कि तुम्हारा कोई राइट नहीं है कि तुम अपने भाई को हिट करो। ठीक है, एक ये सीन हो गया। अब दूसरी तरफ एक सीन होगा जहाँ पे शहरज़ाद की फ़ाइट होती है मैलकम के साथ। मैलकम का मैंने आपको बताया था कि इंग्लिश फैमिली से बिलोंग करता है और इसको शहरज़ाद बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। अब बेसिकली जो मेहरू है शहरज़ाद की मदर, वो इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार होती है। उसको इंग्लिश लैंग्वेज, इंग्लिश जो कस्टम्स और ट्रेडिशंस और इंग्लिश फूड और इंग्लिश जो लोग हैं, इन सब चीज़ों से वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होती है। तो जो मैलकम है वो इंग्लिश फैमिली से बिलोंग करता है, तो उसकी फैमिली से वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड होती है। तो वो हमेशा से ये चाहती है कि जो शहरज़ाद है वो अपना बिहेवियर बहुत अच्छा रखे मैलकम के साथ, ताकि जो उसका हस्बैंड है उसकी प्रमोशन हो सके और वो जो इंग्लिश लोग हैं बस उनको खुश करने में लगी रहती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक दूसरा सीन देखिए, एक सीन तो मैंने आपको बताया जहाँ पे शहरज़ाद की फ़ाइट होती है शाहरुख के साथ। अब दूसरे सीन में शहरज़ाद की फ़ाइट होती है मैलकम के साथ और इस फाइट में मैलकम हिट करता है शहरज़ाद को। और यहाँ पे भी जो मदर है अपनी बेटी की साइड नहीं लेती, इनफैक्ट ये कहती है कि शहरज़ाद ने ही उसको, मैलकम को प्रोवोक किया होगा तभी उसने उसको हिट किया। तो आप दोनों सीन्स में देखें कि जो मदर है उसका बिहेवियर अपनी बेटी के साथ कैसा था। इसी तरह से एक सीन में हम देखते हैं कि जो शहरज़ाद की मदर है वो उसको पब्लिकली इंसल्ट करती है और कहती है you are such a stupid stupid girl. और वो ये बिल्कुल भी नहीं सोचती कि इन वर्ड्स का इस छोटे से इनोसेंट से माइंड पे क्या असर पड़ेगा। दूसरी तरफ मैलकम था, मैलकम के जो पेरेंट्स थे, जो फ्रेंड्स थे, सब उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, उसको सपोर्ट करते थे, जैसे कि इवन कि उसके फॉल्ट्स में भी, ठीक है। अब जैसे कि एक लाइन है, everyone wanted to be on Malcolm side, the winning side. तो जो मैलकम का जो स्टेटस और पोजीशन था वो शहरज़ाद कभी भी अचीव नहीं कर सकती थी, क्योंकि कोई भी उससे प्यार नहीं करता था, ना ही उसे सपोर्ट करना चाहता था, ना ही उसमें कोई फेथ दिखाना चाहता था। इसी तरह से एक और सीन है जहाँ पे हम देखते हैं कि शहरज़ाद की डबल प्रमोशन होती है और ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी शहरज़ाद के लिए। लेकिन उसकी मदर यहाँ पे भी खुश नहीं होती, इनफैक्ट उसको डांटती है और कहती है कि जितना तुम स्कूल में इंटेलिजेंट शो करती हो, ख़ुद को बिहेव करती हो, उतना तुम्हें घर में भी करना चाहिए। यानी कि तुम्हें इतना बुक्स में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए कि लोग समझें कि तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम है, कि शायद तुम नॉर्मल नहीं हो। तो यहाँ पे भी उसको ऑब्जेक्शन थी मदर को। इसी तरह से जो शहरज़ाद की फ्रेंडशिप होती है उसकी स्कूल गर्ल से, बतूल से, उस पर भी मदर को ऑब्जेक्शन होती है कि वो एलीट क्लास से नहीं होती बतूल। तो शहरज़ाद को चाहिए कि वो अपने जो फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड सर्कल सोच समझ के बनाए, एलीट क्लास से जो बच्चे हैं उनमें ज़्यादा इन्वॉल्व हो, उनके साथ फ्रेंडशिप करें। तो इन शॉर्ट जो शहरज़ाद की मदर है वो शहरज़ाद से किसी बात पे भी खुश नहीं होती और हर चीज़ में उसको ऑब्जेक्शन होती है। और अगर हम शहरज़ाद की मदर का बिहेवियर कुछ टाइम के लिए साइड पे रखते हैं तो शाहरुख और मैलकम का बिहेवियर भी शहरज़ाद के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं था। जैसे कि शहरज़ाद थोड़ी सी चबी थी, हेल्दी थी, तो शहरज़ाद का जो भाई है शाहरुख, उसने मैलकम के साथ मिलकर उसका निक नेम रख दिया था फैटिमा फैटिमा, और उसको इसी निक नेम से टीज़ करते रहते थे हर वक्त। लेकिन जो मदर है उसको इस निक नेम पे भी कोई ऑब्जेक्शन नहीं थी। तो अल्टीमेटली जिस एनवायरनमेंट में शहरज़ाद रह रही थी, जहाँ पे उसको प्यार, अटेंशन, केयर कुछ भी नहीं दिया जा रहा था, इनफैक्ट उसके साथ बुरा बिहेवियर रखा जा रहा था, उसकी वजह से वो डिप्रेशन में जा रही थी, इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो रही थी।
और उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल था वो बहुत बुरी तरह से अफेक्ट हो रहा था। अब हम बात कर लेते हैं golden leopard की स्टोरी में क्या सिग्निफिकेंस है। ये एक सिंबल ऑफ पैशन है शहरज़ाद के लिए। शहरज़ाद को होपफुल रखता है golden leopard क्योंकि ये एक वाहिद पोजीशन थी शहरज़ाद की। ये गिफ्ट था जो उसके अंकल ने भेजा था स्पेशली शहरज़ाद के लिए। और शहरज़ाद को लगता था कि जो कुछ उसकी लाइफ में बुरा हो रहा है वो सब कुछ, जो पेन उसको मिल रही है वो सब कुछ ख़त्म हो सकती है अगर उसको चांस मिल जाए इस लेपर्ड के साथ खेलने का। लेकिन उसकी मदर इस लेपर्ड से उसको दूर रखती थी, उसको शेल्फ के ऊपर रखती थी golden leopard को, और कहती थी कि तुम उसके साथ अभी नहीं खेल सकती, तुम अभी बहुत छोटी हो। लेकिन शहरज़ाद उसके साथ उसको देखती रहती थी, उससे बातें करती रहती थी। उसको लगता था कि जैसे जो golden leopard है उसकी हर बात को सुन रहा है, उसकी जो थॉट्स हैं उसको समझ सकता है और जितनी भी उसकी लाइफ में पेन है उसको वो दूर कर सकता है। जैसे ये लाइन्स हैं हमें स्टोरी में पढ़ने को मिलती हैं, he could read her thoughts, he understood her every word, he had the power to take away her pain. तो सिंपल वर्ड्स में जो ह्यूमन फिगर्स शहरज़ाद की लाइफ में उसको नहीं दे सक रहे थे वो सब कुछ ये golden leopard उसको प्रोवाइड कर रहा था। इस golden leopard की वजह से शहरज़ाद कॉन्फिडेंट और वर्थी फील कर रही थी। अब शहरज़ाद की लाइफ में यही एक चीज़ थी जो अच्छी थी और वो उस पर रिलाई कर रही थी, डिपेंड करती थी। और उसकी मदर को पता था कि ये गिफ्ट है शहरज़ाद का उसके अंकल की तरफ से, और उसको ये भी पता था कि शहरज़ाद की कितनी अटैचमेंट है इस golden leopard से। लेकिन फिर भी सब कुछ जानते हुए भी वो इस golden leopard को मैलकम को दे देती है उसकी बर्थडे पार्टी पे एज अ गिफ्ट। अब जो मदर है वो बिल्कुल भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं करती कि इस लेपर्ड की क्या सिग्निफिकेंस थी, क्या इंपॉर्टेंस थी उसकी बेटी की लाइफ में। अब जब वो इस लेपर्ड को खो देती है तो उसके बाद शहरज़ाद को बहुत नाइटमेयर्स आते हैं जहाँ पे वो उस लेपर्ड का लॉस देखती है और वो इतनी उसको पैशनेट होती है उसको लेकर के जब भी वो अकेले होती है तो एक इमेजिनरी फ्रेंडशिप उसके साथ क्रिएट कर देती है और उस लेपर्ड के साथ बातें करती रहती है, उसके साथ लंबी लंबी उसकी कॉन्वर्सेशंस होती हैं जहाँ पे उसके साथ वो अपने दिल की बातें करती है, ठीक है। और इवन कि उसको मैलकम पसंद नहीं था लेकिन वो मैलकम के घर भी जाती थी ताकि वो उस golden leopard को बस एक दफ़ा देख सके। और जब शहरज़ाद को पता चलता है कि मैलकम और उसके फ्रेंड्स ने एक गेम के दौरान उसके golden leopard को तोड़ दिया है, his tail was broken, his luminous eyes had been pulled out, there was a slit down the center of his stomach, straw and stuffing were hanging out, her leopard had been murdered. अब जब वो देखती है अपने लेपर्ड का ये हाल तो शहरज़ाद को इतना शौक लगता है क्योंकि उसकी लाइफ में जो एक चीज़ थी, वाहिद एक अच्छी चीज़ थी, अब वो भी नहीं रही थी। उसने जो यूटोपिया क्रिएट किया हुआ था इस लेपर्ड के थ्रू, अब वो ख़त्म हो चुका था। और ये जो लॉस था उसकी वजह से वो एक्शन में आती है। हम एंड में देखते हैं कि वो उसका बिहेवियर इतना वाइल्ड हो जाता है, वो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और वो मैलकम को ऐसे अटैक करती है, इतनी ज़ोर से उसको मारती है और ज़ख्मी कर देती है। तो जो इतने टाइम से एंगर बिल्डअप हो रहा था शहरज़ाद के अंदर उसके मदर के बिहेवियर और इनजस्टिस की वजह से, वो सारा का सारा गुस्सा निकलता है मैल्कम पे। तो muneeza shamsie दिखाती हैं कि मदर कितनी रिस्पॉन्सिबल है अपनी बेटी के अंदर नेगेटिव और डेंजरस फीलिंग्स इंस्टिगेट करने के लिए, कि उसकी बेटी की जो पर्सनैलिटी थी वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो चुकी थी और अल्टीमेटली उसको इतना एक्सट्रीम और डेंजरस एंड देखना पड़ा।